सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल Crazy GkTrick और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशंस के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
Hello friends, welcome to crazy GkTrick. दोस्तों, एमपी में जो पटवारी चयन परीक्षा 2017-18 होने वाली है, इसमें पंचायती राज व्यवस्था वाला टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इससे काफ़ी क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलेंगे आपको। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट करी थी कमेंट बॉक्स में कि सर इस पर वीडियो बनाया जाए। तो फाइनली आज इस वीडियो में हम पंचायती राज व्यवस्था अधिनियम को अच्छे से डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आपको मैं पंचायती राज पे 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। ये वो क्वेश्चन हैं जो लास्ट ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, जिससे कि आपका पंचायती राज से जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे बिल्कुल आप सही टिक करके आएंगे। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से हम इस वीडियो को कवर करेंगे। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम 50 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि हमको दो टॉपिक अच्छे से क्लियर होना चाहिए। सबसे पहला तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992, जिसके तहत पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में जोड़ा गया। इस टॉपिक पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने ये मेरा वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से वो वीडियो देख सकते हैं। तो अगर आप बिना इस वीडियो को देखे कंटिन्यू करेंगे तो आपको बहुत चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो ज़रूरी है कि आप सबसे पहले इस वीडियो को अच्छे से देख लें, ठीक है। तो सेकंड आता है मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम 1993। इसे हमने नहीं पढ़ा है, तो सबसे पहले मैं आपको ये डिस्कस कराऊंगा, उसके बाद ही हम 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। मध्य प्रदेश में पंचायती राज की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 को क्रियान्वित करने के लिए 30 दिसंबर 1993 को पंचायती राज अधिनियम विधानसभा में रखा गया। 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को इसे पारित कर दिया गया और ये कब लागू हुआ? 20 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई। तो ये एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कब लागू हुई, तो 1994 को लागू हुई है। क्लियर? आगे बात करते हैं। इस नियम के अनुसार मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था स्थापित की गई। तो त्रिस्तरीय क्या क्या, देखिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले ये कि वो क्षेत्र जहां पर जनसंख्या 1000 से 5000 के बीच में है, ठीक है, वहां पर ग्राम पंचायत का गठन होगा। वो क्षेत्र जहां पर 5000 से 50,000 के बीच में जनसंख्या है, वहां पर जनपद पंचायत का गठन होगा। वो क्षेत्र जहां पर 50,000 से अधिक जनसंख्या है, वहां पर जिला पंचायत का गठन होगा। क्लियर? तो इस तरीके से मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था स्थापित की गई। किसके तहत? पंचायती राज अधिनियम 1993 के तहत। ओके, और ये कब लागू हुआ? उन्नीस सौ चौरानवे में लागू हुआ।
चलिए अब एक एक करके मैं आपको सब अच्छे से समझा देता हूँ, ध्यान से समझिएगा। एक हज़ार से अधिक आबादी वाले गांव में एक ग्राम पंचायत गठित की जाएगी। सदस्य संख्या कितनी होगी इसके अंदर? 10 से 20 इसके अंदर सदस्य संख्या होगी। वर्तमान में मध्य प्रदेश में ग्राम पंचायतों की बात करें तो कितनी है? बाईस हजार आठ सौ चौबीस ग्राम पंचायतें। ग्राम पंचायत का जो मुखिया क्या होता है? सरपंच होता है। वो अन्य सदस्य होते हैं इसके अंदर पंच, उनका निर्वाचन कैसे होता है? प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा होता है। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। जबकि उप सरपंच का निर्वाचन कैसे होगा? अप्रत्यक्ष रूप से पंचों द्वारा किया जाएगा। ग्राम स्वराज योजना की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में कब लागू हुई? 26 जनवरी 2001 को इसे लागू किया गया। ग्राम पंचायत के कार्य क्या क्या हैं? गांव की सफाई, पेयजल व्यवस्था, प्रकाश व्यवस्था, ग्रामीण विकास के कार्यक्रम, ये सभी क्या है? ग्राम पंचायत के काम हैं। आगे बात करते हैं हम जनपद पंचायत की। तो देखिए 5000 से अधिक आबादी वाले विकासखंड में एक जनपद पंचायत का गठन किया जाएगा। प्रदेश में वर्तमान में अगर बात करें जनपद पंचायतें कितनी है तो 313 जनपद पंचायतें हैं, जिसमें 10 से 25 सदस्य होते हैं एक जनपद पंचायत में, और सदस्यों का जो चुनाव होगा वो प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा किया जाता है। अध्यक्ष व उपाध्यक्ष का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से सदस्यों द्वारा किया जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। जिला पंचायत की बात करते हैं तो पचास हजार से अधिक आबादी वाले क्षेत्रों में जिला पंचायत का गठन किया जाएगा। जिला पंचायत में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? 10 से 35 होती है। सदस्य की नियुक्ति जनता द्वारा और अध्यक्ष उपाध्यक्ष की नियुक्ति सदस्यों द्वारा की जाती है। आगे देखिए वर्तमान में बात करते हैं कि कितनी जिला पंचायतें हैं मध्य प्रदेश में, तो इक्यावन जिला पंचायतें। कितनी है? इक्यावन जिला पंचायतें हैं। एक इंपॉर्टेंट नोट, ये भी एग्जाम में पूछ लेते हैं अक्सर कि वर्तमान में पंचायतों की सबसे बड़ी समस्या आ रही है तो वो क्या आ रही है? तो वो वित्त की समस्या आ रही है। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको ये बताया मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम 1993 के बारे में कि उसमें जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था जो लागू की गई है वो किस तरीके से काम करती है, ये मैंने आपको बताया है। तो फ्रेंड्स अब हम स्टार्ट करते हैं 50 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहाँ पे मैं मान सकता हूँ कि आपने मेरा पहला वाला वीडियो देख लिया होगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 वाला, और मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम 1993 जो मैंने आपको समझाया अभी, वो आपने अच्छे समझ लिया होगा। तो आप ये 50 प्लस क्वेश्चन जितने मैं आपको बताने वाला हूँ ये आप बिल्कुल ईजिली सॉल्व कर लेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु होना चाहिए। कितनी होना चाहिए? 21 वर्ष होना चाहिए। पंचायतों तथा नगर पालिकाओं से संबंधित निर्वाचन संपन्न कराने का दायित्व किसका है? किसका होता है? राज्य निर्वाचन आयोग का ये काम होता है। पंचायतों के चुनाव का अधीक्षण, निर्देशन, नियंत्रण राज्य निर्वाचन आयोग संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत करती है? तो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करती है? दो सौ के के अंतर्गत करती है। सी आंसर सही होगा। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं।
तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज को सौंपा गया विषय है निगम कर, परिवार कल्याण, बिल्कुल परिवार कल्याण, बी आंसर सही होगा। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया, क्या जोड़ा गया? भाग नौ को जोड़ा गया था। मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम पारित हुआ था, कब हुआ था? 1994 में। अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कितने स्तरीय ढांचे के स्थापना की सलाह दी? तो उन्होंने बताया था दो स्तरीय। तो आंसर क्या होगा? A answer. पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो राज्य सरकार द्वारा। 2 अक्टूबर 1959 को भारत में पंचायती राज का शुभारंभ निम्नलिखित में कहां पर किया गया था? तो राजस्थान में किया गया था, नागौर जिले में किया गया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपिन को। निम्न में किस राज्य में पंचायत राज संस्थाएं नहीं है? बिहार, केरल, त्रिपुरा, नागालैंड। तो बिहार में भी है, केरल में भी है, त्रिपुरा में भी है, पर नागालैंड में नहीं है। नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर पंचायती राज संस्थाएं नहीं है। भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो 2 अक्टूबर 1959 को किया गया। देखिए अगला क्वेश्चन, बलवंत राय मेहता समिति ने किसे कार्यकारी निकाय बनाने की सिफारिश की थी? तो बलवंत राय मेहता ने करी थी पंचायत समिति की, और ध्यान रखिएगा अशोक मेहता ने करी थी जिला परिषद की। तो दोनों में डिफरेंस है, बलवंत राय ने पंचायत समिति की करी थी और अशोक मेहता ने करी थी जिला परिषद की कार्यकारी निकाय बनाने की सिफारिश की थी। तो दोनों में डिफरेंस ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अशोक मेहता समिति की प्रमुख सिफारिश है पंचायतों के चुनाव में राजनीतिक दलों को खुले तौर से भाग लेने की अनुमति होनी चाहिए। पंचायती राज का गठन तीन स्तरों पर होना चाहिए, ये तो हो ही नहीं सकता, बलवंत राय का था ये तो। पंचायती राज में निर्वाचित सदस्य नहीं होना चाहिए, ये भी गलत। पंचायती राज को समाज कर दिया जाना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं थी। ए आंसर बिल्कुल सही होगा। संविधान में पंचायतों से संबंधित ग्यारहवीं अनुसूची में विषय हैं, कितने विषय हैं? उनतीस विषय हैं। देखिए ये एमपीपीएससी के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसमें भी पूछा गया क्वेश्चन है ये, और अभी Patwari Exam में भी पूछा जा सकता है, तो आप ध्यान रखिएगा कितने विषय हैं, उनतीस विषय हैं। ओके, अगर आपने मेरा पहला वाला वीडियो देखा होगा तो आप इजीली सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो किस संशोधन द्वारा? तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र में शामिल हैं, क्या शामिल है? ग्राम पंचायत, फिर ब्लॉक अथवा पंचायत समिति और फिर जिला परिषद। सी आंसर सही होगा। पंचायती राज विषय हैं समवर्ती सूची में, केंद्रीय सूची में, राज्य सूची में, बिल्कुल राज्य सूची में।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बलवंत राय मेहता ने पंचायती राज प्रणाली की स्थापना हेतु निम्न में से किसकी सिफारिश नहीं की थी? उन्होंने ग्राम पंचायत की करी थी, मंडल पंचायत की उन्होंने नहीं करी थी, मंडल पंचायत की सिफारिश करी थी अशोक मेहता समिति ने, तो बी आंसर सही होगा। ग्राम स्वराज की अवधारणा का सृजन किसने किया? देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने इसका सृजन किया था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम में कौन सा प्रावधान नहीं किया गया है? अलग से एक मंत्रालय, ये बात तो है ही नहीं, मतलब यही आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन, अशोक मेहता ने किसे कार्यकारी निकाय बनाए जाने की सिफारिश की थी? तो अभी मैंने आपको बताया था कि बलवंत राय मेहता समिति ने करी थी पंचायत समिति की सिफारिश, और अशोक मेहता ने करी थी जिला परिषद की सिफारिश की थी कार्यकारी निकाय बनाए जाने की। संवैधानिक व्यवस्था के आधार पर त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव कराने वाला देश में प्रथम राज्य है, कौन सा है? मध्य प्रदेश ही है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा महिलाओं के लिए कितना आरक्षण है? तो देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार मैंने आपको बताया था कि पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के लिए कम से कम एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित है, तो एक तिहाई पद वन बाय थ्री स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है अभी Patwari Exam में। अगला क्वेश्चन लेते हैं। मध्य प्रदेश में राज्य ग्रामीण विकास संस्थान विद्यमान है, कहां पर? जबलपुर में। पंचायती राज से क्या लाभ है? जन सहभागिता, ग्रामीण विकास में मदद, लोगों में राजनीतिक चेतना या उपरोक्त सभी? तो बिल्कुल उपरोक्त सभी। मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कितने स्तर की है? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। त्रिस्तरीय है, मैंने आपको बता चुका हूं, ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और जिला पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायत का गठन होता है, कहाँ पर होता है? ग्राम स्तर पर होता है। यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे? छह माह के भीतर निर्वाचन होंगे। सी आंसर सही होगा। खंड स्तर ब्लॉक लेवल पर पंचायत समिति एक है, क्या है? प्रशासनिक प्राधिकरण है, आपको बता चुका हूं मैं पहले वाले वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने किया था? तो बलवंत राय मेहता समिति ने करा था। अशोक मेहता ने द्विस्तरीय करा था और पीवी के राय समिति ने चार स्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव दिया था। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज अपनाया था? सबसे पहले राजस्थान ने अपनाया था, उसके बाद में आंध्र प्रदेश ने। लोकतंत्र विकेंद्रीकरण का आशय है, क्या है? स्थानीय सरकार से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, निम्न में कौन पंचायती राज से संबंधित हैं? देखिए शाह आयोग, नानावती आयोग, बलवंत राय मेहता समिति, बिल्कुल। पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों से लागू की गई थी? तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश से लागू की गई थी। चार स्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव किसने दिया था? किसने दिया था? पीवी के राय समिति ने इसका सुझाव दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अशोक मेहता समिति ने निम्न में से किसकी स्थापना की सिफारिश की? तो किसकी सिफारिश की थी उन्होंने? मंडल पंचायत की। बलवंत राय मेहता समिति ने निम्न में से किसको पंचायती राज में अधिक शक्तिशाली स्तर बनाया? किसको बनाया था उन्होंने? पंचायत समिति को बनाया था। बलवंत राय मेहता समिति ने कितनी स्तर की पंचायती राज प्रणाली की स्थापना की सिफारिश की थी? तो त्रिस्तरीय, हमको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो अनुच्छेद 40। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? तो भाग 9 में। पंचायती राज प्रदान करता है पिछड़े क्षेत्रों का कृषि विकास, स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रशासन, बिल्कुल बी आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, पंचायती राज प्रणाली कहाँ नहीं है? अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, बता चुका हूं आपको मैं। नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, ठीक है, नगरपालिका। और ग्यारहवीं अनुसूची में है पंचायती राज व्यवस्था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, पंचायतों के द्वारा कौन सा कर वसूला जाता है? स्थानीय मेलों पर कर, बिक्री कर, भू राजस्व कर या सीमा कर? तो स्थानीय मेलों पर कर वसूला जाता है पंचायतों द्वारा। अगला देखिए, पंचायत समिति के सदस्य खंड विकास पदाधिकारी द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, जिला पंचायत अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। तो सी आंसर बिल्कुल सही है, प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा मनोनीत किए जाते हैं पंचायत समिति के सदस्य। ग्राम पंचायतों की आय का स्रोत कौन सा है? भूमि एवं स्थानीय कर, मेला एवं बाजार कर, बिल्कुल बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरीके का चुनाव का प्रावधान किया गया है? तो किस तरीके का? प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान। तो आंसर क्या होगा? ए आंसर बिल्कुल सही है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष का रखा गया है? तो पांच वर्षों का। भारत के पंचायती राज के प्रबल समर्थक थे कौन थे? राजीव गांधी। राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे उन्होंने पंचायती राज को काफी सपोर्ट किया था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित हैं पंचायती राज संस्थाओं में, राज्य विधानसभाओं में, मंत्रिमंडल में, लोकसभा में। तो पंचायती राज संस्थाओं में। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम किस तिथि से लागू हुआ? अब देखिए हमको जरूर पता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992, पर यह लागू कब हुआ? 24 अप्रैल 1993 को ये लागू हुआ था। ओके, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया गया, किसके द्वारा दिया गया? बलवंत राय मेहता समिति द्वारा। डी आंसर सही होगा। देखिए अगला, जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की उसके सभापति कौन थे? तो कौन थे? बलवंत राय मेहता समिति ने करी थी और उसके सभापति कौन थे? बलवंत राय। पंचायती राज संस्थाओं के निम्न स्तर पर कौन है? कौन है? ग्राम सभा। वर्तमान में मध्य प्रदेश में कितनी जिला पंचायतें हैं? तो कितनी जिला पंचायतें हैं? 51 जिला पंचायतें हैं। ओके, और ध्यान रखिएगा जनपद पंचायत की बात करते हैं तो 313 जनपद पंचायत हैं और बाईस हजार आठ सौ चौबीस ग्राम पंचायतें। तो ये ध्यान रखिएगा, आंकड़े पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे देखिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अब आपको क्या करना है, इस टेस्ट को एक बार खुद से लगाना है। इसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से ये ऑनलाइन टेस्ट लगा सकते हैं। एक बार खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो सारा आपके दिमाग में बिल्कुल सेट हो जाएगा। आई होप आपने अच्छे से सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, मेहनत अच्छी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। अगर दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के जब भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा आपको उसका बेनिफिट मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।